इंदौर में सोमवार को सुपर कॉरिडोर पर आयोजित लाडली बहना योजना कार्यक्रम में सीएम ने बहनों के बीच पहुंचकर उन्हें साष्टांग प्रणाम किया। उन्होंने महीने की दस तारीख को महिलाओं की शान सम्मान का दिन बताया। इसके साथ ही उन्होंने बड़ी घोषणा कर दी कि जो भी महिलाएं इस योजना में लाभ लेने से छूट गई हैं, उनके लिए योजना के फॉर्म पच्चीस जुलाई से फिर से भरवाना शुरू कर दिए जाएंगे। इसके इससे पहले कार्यक्रम के लिए सुबह से ही महिलाएं आना शुरू हो गई। दूर दराज के क्षेत्रों से आने वाली महिलाएं सुबह दस बजे से ही यहां पर पहुंचने लगी। कार्यक्रम में दोपहर एक बजे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पहुंचे और इंदौर से प्रदेश की एक दशमलव पच्चीस करोड़ से अधिक बहनों के खाते में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना की राशि सिंगल क्लिक से भेजी। इसके साथ उन्होंने प्रदेश के सभी जिलों में मौजूद लाडली बहनों को वर्चुअली संबोधित भी किया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज इंदौर में यह घोषणा भी कर दी कि लाडली बहना योजना के तहत दी जाने वाली हजार रुपए की राशि भविष्य में बढ़कर तीन हजार रुपए तक पहुंच जाएगी। शुरुआत में दो सौ पचास रुपए की राशि बढ़ेगी, इसके बाद फिर दो सौ पचास बढ़ाए जाएंगे, यानी पंद्रह सौ रुपए मिलने लगेंगे। तत्पश्चात दो सौ पचास रुपए फिर से इसी तरह निरंतर बढ़ाए जाते रहेंगे और अंत में कुल तीन हजार रुपए हर माह बहनों को प्राप्त होने लगेंगे। हालांकि मुख्यमंत्री ने यह स्पष्ट नहीं किया कि तीन हजार रुपए की राशि कब तक हो जाएगी, मगर उन्होंने कांग्रेस की घोषणा का चुनावी जवाब दे दिया। कांग्रेस ने पंद्रह सौ रुपए देने की घोषणा की है। माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री ने इसी वजह से यह राशि बढ़ाई है। कार्यक्रम स्थल पर पिंक ड्रेस में पहुंची लाडली बहना सेना आकर्षण का केंद्र बनी।
एक नया इतिहास आज यहाँ प्रारंभ हो रहा है, बहनों के संगठित होने का इतिहास। और आज की तारीख गवाह होगी कि हम बहनों की जिंदगी बदलेंगे। आज सब बहनों के खाते में लाडली बहना की दूसरी किस्त आ गई। और एक बात और सुनना, इक्कीस से लेकर तेईस साल की बेटियां भी जो विवाहित है अब इस योजना में शामिल है। पच्चीस तारीख से उनके आवेदन भरे जाएंगे, पच्चीस जुलाई से। और वो किसान जिनके पास ट्रैक्टर थे योजना से बाहर थे, लेकिन ऐसे पांच एकड़ तक के किसान के परिवार भी योजना के पात्र हो गए। पच्चीस तारीख से उनके आवेदन भी भरे जाएंगे और अगले महीने फिर खाते में पैसा आएगा। तब तक अपनी मीटिंग लाडली बहना सेना की और होगी और कई तरह की योजना हम खुद क्रियान्वित करेंगे। सरकार और प्रशासन आपकी पूरी मदद करेगा।
महिलाएं पूरे पिंक कपड़ों में लाडली बहना सेना लिखा कपड़ा बांधे कार्यक्रम स्थल पर पहुंची। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री लाडली बहना सेना के सदस्यों को भी मुख्यमंत्री ने शपथ दिलाई। कार्यक्रम स्थल पर भव्य मंच बनाया गया। इस मंच से मुख्यमंत्री ने लाडली बहनों को संबोधित किया और उनका सम्मान किया।
इंदौर में हालांकि सुबह से बारिश थमी रही और मौसम भी लगभग साफ था, लेकिन बारिश की संभावनाओं को देखते हुए पूरे पंडाल को वाटरप्रूफ बनाया गया। पंडाल फूलों से सजा हुआ था और हर जगह क्रिएटिव चीजें रखी गईं। कलेक्टर इलैयाराजा टी के निर्देश पर व्यवस्था से जुड़े सभी अधिकारी अल सुबह से ही कार्यक्रम स्थल पर पहुंच गए। अधिकारियों ने कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा और अन्य व्यवस्थाओं को जांचा। कार्यक्रम के दौरान विभिन्न रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुतियां हुईं, जिनके कलाकार भी सुबह से ही पहुंच चुके थे। मुख्यमंत्री के रोड शो के दौरान उनका बैंड स्वर लहरियों के साथ स्वागत किया गया। मुख्यमंत्री चौहान इस सम्मेलन में पहुंचने के पूर्व एयरपोर्ट से लेकर कार्यक्रम स्थल तक रोड शो में शामिल हुए। मुख्यमंत्री का इस दौरान लाडली बहनों ने परंपरागत वेशभूषा में उपस्थित रहकर अभिनंदन किया। रोड शो के मार्ग में ग्यारह मंच बनाए गए। साथ ही इस रोड पर ग्यारह हजार लाडली बहनों ने लाठी संग अपने सशक्तिकरण का प्रदर्शन भी किया। कार्यक्रम स्थल पर लाडली बहनों के लिए बैठक व्यवस्था की गई, पार्किंग व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था और भोजन व्यवस्था भी रही।
देखो, अलग अलग एक बहन कह रही थी, हम अलग अलग रहेंगे तो कमजोर रहेंगे। एक लकड़ी अगर पतली कोई ने अपने हाथ में दे दी और कहा तोड़ो तो चट से तोड़ दोगी, लेकिन बताओ पतली पतली लकड़ी का गट्ठा बना दिया और कोई कहे कि इसको तोड़ दो तो तोड़ पाएगा क्या? तो हम अकेले ना रहे लकड़ी की तरह, हम लाडली बहना सेना में आ जाए, गट्ठा मिलके बन जाए, कोई हमको तोड़ नहीं सकता, कोई हमको दुखी नहीं कर सकता। इसलिए बना रहे हैं लाडली बहना सेना, ताकि बहनों की योजनाओं को वो लागू करवाने में पूरी मदद करे। और ये सेना कोरी नाम की नहीं रहेगी, इसकी हर महीना दो मीटिंग करेंगे, बहनें कौन कौन से काम कर सकती हैं उसकी ट्रेनिंग देंगे, और वो ट्रेनिंग प्राप्त करने के बाद वो सारे काम मेरी लाडली बहना सेना करेगी, लाडली बहना सेना करेगी। बहनों को लखपति बनाने से लेके, योजनाओं का लाभ दिलाने से लेके, और सुनो, अगर किसी ने मां बहन बेटी की तरफ गलत नजर से देखा तो पहले ही हमने काम कानून बना दिया है, मासूम बेटियों को गलत नजर से देखने वाले को फांसी के फंदे पे लटकाया जाएगा। और ये देख रेख बहना सेना करेगी हमारी। कई तरह की चीजें हम करने वाले हैं। और ये पहला सम्मेलन है मेरा लाडली बहना सेना का। तो मेरी बहनों, कौन कौन लाडली बहना सेना में शामिल हो रही, जरा हाथ उठाओ। इधर वाली बहनें भी, इधर भी। अब देखो हम इतनी बहनें सब इकट्ठे हो गए तो मैं तुम्हें वचन देता हूं, मैं तुम्हारी जिंदगी बदल दूंगा मेरी बहनों, जिंदगी बदल दूंगा।